हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं Adani power के स्टॉक के बारे में। दोस्तों Adani power में अगर आप देखेंगे तो आज एक धमाकेदार तेज़ी होती हुई देखने को मिली और कह सकते हैं कि ये पूरा हफ्ता स्टॉक आपको काफ़ी शानदार रिटर्न डिलीवर करता हुआ देखने को मिला। एंड आज रिकॉर्ड तोड़ तेज़ी के बाद दो सौ रुपये के पार स्टॉक होता हुआ देखने को मिला है। अपर सर्किट लगातार लगते हुए देखने को मिल रहे हैं Adani power के अंदर। सो इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे कि अब कल यानी मंडे को क्या होता हुआ देखने को मिलेगा, क्या टारगेट्स रखने हैं एंड सबसे बड़ी बात क्या यहाँ पर अभी भी कोई खरीदारी करने का चांस बनता है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों। चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप जरूर जाइएगा। सो फ्रेंड्स, Adani power में अगर आप आज देखेंगे तो 10% अपर सर्किट लगता हुआ देखने को मिला। इस पूरे हफ्ते शेयर 36% ज़्यादा बढ़ता हुआ देखने को मिला है और पिछले एक महीने में शेयर ने करीबन आपको पैंसठ परसेंट के शानदार रिटर्न दिए। 65% returns, I think it's unbelievable. और जो स्टॉक देखिए साल भर कंसोलिडेट करता हुआ देखने को मिला, जो कुछ बढ़ता हुआ देखने को नहीं मिला, उसके अंदर क्या तगड़ा ब्रेकआउट आता हुआ देखने को मिला। एंड सबसे बड़ी बात क्या है कि लगातार इस पे देखिए मैं वीडियो बना रहा था, जब ये स्टॉक बढ़ी 98 हुआ, 125 हुआ, तब भी बना रहा था। एंड सबसे बढ़िया बात क्या है कि देखिए इस तेज़ी को हमने पूरा देखा है, बहुत बढ़िया तरीके से स्टॉक तेज़ी करता हुआ देखने को मिला है। एंड I think ये फैबुलस है। और सबसे पहली बात तो उन सबको कॉन्ग्रेचुलेशन जिन्होंने इस स्टॉक को होल्ड करके रखा उस कंसोलिडेशन पीरियड में और अब ब्रेकआउट पीरियड में। तो ये समझिए कि देखिए इंपॉर्टेंट है मार्केट के लिए। हर बार अगर आप देखेंगे तो चेंजेस होते हुए देखने को मिलते हैं, कभी-कभार कुछ नेगेटिव होते हैं तो कभी-कभार कुछ पॉजिटिव होते हैं। जब भी पॉजिटिव चेंज होता हुआ देखने को मिलेगा तो आप याद रखिएगा वो शानदार होगा, तगड़ा होगा, बढ़िया होगा। एंड वही होता हुआ देखने को मिला है Adani power के स्टॉक के अंदर। ये जस्ट देखिए दिन एक दो दिन की बात होती है जब आपको देखने को मिलेगा कि एक बड़ा ब्रेकआउट आएगा, लेकिन उस एक दो दिन बड़े वाले ब्रेकआउट आने के लिए हमको कुछ टाइम वेट करना पड़ता है। बस वही टेस्ट होता है स्टॉक मार्केट में, वही पेशेंस टेस्ट होता है। एंड then definitely दोस्तों जो रिटर्न्स होते हैं वो आपके पोर्टफोलियो में आपको देखने को मिलते हैं। सो ये अच्छी बात है कि देखिए Adani power का स्टॉक इतना बढ़िया करता हुआ देखने को मिला है। आज बात करें सबसे पहले इसके, अ, डिलीवरी परसेंटेज प्लस वॉल्यूम के बारे में। सो देखिए आज जो इसके अंदर कह सकते हैं वॉल्यूम आती हुई देखने को मिली है वो तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है। 14 करोड़ 20 लाख की वॉल्यूम आना ये अपने आप में देखिए बहुत बड़ी बात है। उसके बाद भी अगर आप देखेंगे तो 35 लाख ऑर्डर अभी भी पेंडिंग नजर आ रहे हैं बाइंग साइड पे। ये अपने आप में देखिए बहुत बड़ी बात है। ऐसा बहुत कम बार होता हुआ देखने को मिलता है कि लगातार अगर आप देखेंगे वॉल्यूम भी आती हुई देखने को मिल रही है तगड़ी, स्टॉक बढ़िया करता हुआ देखने को मिल रहा है, प्लस जो बाइंग ऑर्डर्स है वो इतने पेंडिंग नजर आ रहे हैं कि देखिए इसमें एक फिर से गैप ओपनिंग पक्का होती हुई देखने को मिले। आज बात करूं डिलीवरी की तो देखिए डिलीवरी डेफिनेटली आपको देखने को मिलेगा 15.44% के आसपास मार्क हुई है।
हो सकता है कि देखिए थोड़ी बहुत और कम हो जाए, फिर यहाँ से थोड़ा बहुत और बढ़ जाए, but the important thing is कि देखिए यहाँ पर जो वॉल्यूम्स आ रही है वो बहुत ज़्यादा मासिव है और ये सब चीज़ें मुझे लगता है कि देखिए एक साइन दे रही थी लगातार। मैं आपको पहले भी देखिए वॉल्यूम वॉल्यूम बताता था कि वॉल्यूम बहुत तगड़ी होती हुई देखने को मिल रही है, स्टॉक कुछ करने की कोशिश करने वाला है एंड वही होता हुआ देखने को मिला है। पिछले एक महीने के अंदर देखिए जितना कुछ इसके अंदर होता हुआ देखने को मिला है वो बहुत शानदार है। एंड हम आज अप्रैल के अंदर आते हुए देखने को मिले, उसके बावजूद अगर आप देखेंगे तो स्टॉक की कोई तेज़ी को यहाँ पे हार्म होता हुआ देखने को नहीं मिला। प्लस मार्केट ने बता दिया कि अप्रैल की शुरुआत धमाकेदार होती हुई देखने को मिली है। मार्केट ने जिसमें जिस शानदार तेज़ी से देखिए आज यहाँ पर आपको तेज़ी करके दिखाई है। प्लस स्टॉक स्पेसिफिक मूव सबसे इंपॉर्टेंट बात है, सारे स्टॉक्स ने बढ़िया किया है, बट अडानी ग्रुप कुछ अलग ही करने की कोशिश कर रहा है जो साफ साफ देखने को मिल रहा है। एंड I think जो इस बार लीडर रहेगा वो Adani power ही रहता हुआ देखने को मिलेगा। एंड फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर अब आप समझ के चलिए कि जो पावर इंडेक्स है वो 14 ईयर के हाई पे आ चुका है। 14 साल के हाई पे बीएसई पावर इंडेक्स आपको काम करता हुआ देखने को मिल रहा है, जिसमें Adani power 64% जूम कर गया है 8 दिनों के अंदर। वो एक महीना नहीं 8 दिन अगर आप देखेंगे तो आता हुआ देखने को मिला है, जिसमें 64% की धमाकेदार तेजी करता हुआ देखने को मिला है। और सबसे बड़ी मदद क्या हो रही है, पावर स्टॉक्स आपको बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। आज Adani power सबसे ज़्यादा लीड करता हुआ देखने को मिला है। Adani power ने कह सकते हैं कि टाटा पावर को पीछे छोड़ दिया है। अगर आप देखेंगे जो एनटीपीसी है, पावर ग्रिड है, जो बड़ी बड़ी कंपनीज थी जो बढ़िया करती हुई देखने को मिल रही थी, उन सबको पीछे छोड़ के Adani power आपको आगे निकलता हुआ देखने को मिला है। तो अपना आप में देखिए बताता है कि अडानी ग्रुप किस प्रकार से देखिए आपको यहाँ पर वेल्थ क्रिएट करता हुआ देखने को मिल रहा है उसके इन्वेस्टर्स की। एंड यही साफ बात है, अगर आज आप देखेंगे Adani power, B H E L, N T P C, इन सब ने एक बहुत शानदार तेजी दिखाई 5 से 10% की। लेकिन power grid, Tata power, Torrent power, J S W ये 2 से 4% की रेंज में रहते हुए देखने को मिले। तो आज कह सकते हैं कि देखिए एक, दो से तीन सेक्टर्स, दो से तीन स्टॉक्स माफ करिएगा ऐसे थे जहां पर बहुत शानदार तेजी थी। कुछ स्टॉक्स कोशिश कर रहे थे बट वो सबसे बड़ी बात है कि ब्रेकआउट के वर्ज पे नहीं है, लेकिन इन सब के अंदर ब्रेकआउट आता हुआ देखने को मिल चुका है। एंड डेफिनेटली पावर स्टॉक्स कुछ ना कुछ बताने की कोशिश कर रहे हैं। एंड एक पावर स्टॉक्स के ऊपर देखिए यहाँ पर कह सकते हैं एक्सपर्ट का ही मानना है कि पावर स्टॉक्स से अब आपको जुड़े रहना है, दूर नहीं रहना है। एंड मुझे लगता है कि देखिए अब पावर स्टॉक्स के अंदर जो ब्रेकआउट आता हुआ देखने को मिल रहा है ये बहुत बड़ा ब्रेकआउट है और ये सालों का ब्रेकआउट है, ये आप समझ के चलिए। बिकॉज हर एक कंपनी का बढ़ना ये अपना आप में देखिए बहुत बड़ी बात होती है जो होता हुआ देखने को मिल रहा है। सारी कंपनीज जो पावर सेक्टर से रिलेटेड है वो बढ़ती हुई देखने को मिल रही है। एंड एक मुझे सबसे बड़ा रीज़न ये लगता है कि देखिए अब सबको समझ में आ रहा है कि power companies are the future. Power companies के अंदर आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा और ये इन्वेस्टमेंट आपको अच्छा खासा रिटर्न कमा के देगा, ये आप समझिए। बिकॉज यहाँ पर पावर कंपनीज जो मुझे लगता है कि डिलीवर करती हुई देखने को मिल रही है। बिकॉज अगर आप देखेंगे कोल कंजम्पशन पे हम ज़्यादा ज़्यादा दिनों तक नहीं चल सकते हैं। अब पावर कंपनीज के अंदर पैसा लगता हुआ देखने को मिलेगा। और पावर कंपनीज कैसे बनाएगी पैसा? देखिए पावर कंपनीज को ऑर्डर्स मिलते हैं, किसी को सोलर एनर्जी बनाने के ऑर्डर्स मिलते हैं, किसी को कुछ और बनाने के मिलता है ऑर्डर, अब ईवी आपको आता हुआ देखने को मिला है। तो आई थिंक पावर स्टॉक्स के लिए जितना बड़ा आपको अभी मार्केट आता हुआ देखने को मिलने वाला है वो बस अभी शुरुआत हुई है। आने वाले सालों के अंदर अगर आप देखेंगे तो power stocks are going to rule, मुझे साफ-साफ ये लगता है। इसलिए अगर आप देखेंगे लगातार मैं आपको टाटा पावर, Adani power, BHEL ऐसे स्टॉक्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करने के बोलता हूँ, because ये स्टॉक्स मुझे लगता है कि रिटर्न्स खासा अच्छा डिलीवर करेंगे। और अडा-, Adani power डेफिनेटली देखिए पहले चलता हुआ देखने को नहीं मिला, लेकिन अब ब्रेकआउट आ गया है और इस ब्रेकआउट का फ़ायदा उठाना है। लेकिन अब सबसे बड़ा क्वेश्चन निकल के आता है, क्या करना है आखिर Adani power के अंदर, चलिए इसके ऊपर बात करते हैं। सो देखिए आठ दिनों में स्टॉक एट सिक्सटी फोर परसेंट तक इंक्रीज हो गया है, इसमें कोई डाउट नहीं है। स्टॉक ने बहुत शानदार तेज़ी दिखाई है, बट क्या यहाँ पर कोई प्रॉफिट बुकिंग की जगह बन सकती है? तो देखिए ये चांसेस रहेंगे। अब अगर कोई स्टॉक चौंसठ परसेंट बढ़ता हुआ देखने को मिला है और यहाँ से दस परसेंट नीचे चल जाता है तो वो कोई बड़ी बात नहीं होगी। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि हंड्रेड परसेंट गिरने वाला है, लेकिन प्रॉफिट बुकिंग आज नहीं आई तो कल तो आती हुई देखने को मिलेगी, ये आप सबको मान के चलना है। और जो प्रॉफिट बुकिंग रहेगी, हो सकता है कि देखिए उसका जो आ, आपको आता हुआ देखने को मिले वो थोड़ा सा बड़ा रेंज हो, यानी पाँच से दस परसेंट के बीच में। लेकिन Adani power ने देखिए जो करके दिखाया है, दो सौ रुपये के पार जो निकल के दिखाया है, ये एक साफ-साफ संकेत दे रहा है कि स्टॉक ने अब आपको चलना चालू किया है, अभी रुकता हुआ देखने को नहीं मिलेगा। हर प्रॉफिट बुकिंग के बाद स्टॉक बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा और यही होता हुआ भी देखने को मिला है। देखिए यहाँ बढ़ा फिर थोड़ा सा नीचे आया, फिर यहाँ बढ़ा फिर थोड़ा सा नीचे आया, लेकिन स्टॉक में कभी भी ऐसा देखने को नहीं मिला कि स्टॉक ने अपने सपोर्ट्स को ब्रेक किया। हर दिन अगर आप देखेंगे तो स्टॉक यहाँ पे जब भी खुलता हुआ देखने को मिला है तो स्टॉक ने अपने आप को एक बता के दिखाया कि हाँ मैं बढ़ने जा रहा हूँ। आज भी अगर आप देखेंगे तो मार्केट के अंदर शुरुआत में कोई इतना बड़ा तेज़ी नहीं था, लेकिन Adani power के स्टॉक में आपको कभी भी कोई इतना बड़ा फॉल आता हुआ देखने को नहीं मिला। स्टॉक लगातार देखिए धीरे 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 साइडवेज करके आपको ऊपर जाता हुआ देखने को मिला। और ये जब भी दोस्तों कोई किसी स्टॉक के अंदर होता हुआ देखने को मिले तो आप समझ के चलिए कि स्टॉक के अंदर कुछ ना कुछ बड़ा होता हुआ देखने को मिलेगा। काफ़ी लोगों को लगेगा कि देखिए Adani power ने बहुत बड़ा बड़ा बढ़ोतरी दिखा दी है, कुछ ऑपरेटर्स का हाथ है, तो देखिए ऐसा नहीं है। सबसे पहली बात तो क्या है कि देखिए जो तेज़ी आती हुई देखने को मिली है वो कुछ सर्टेन इवेंट्स के कारण आती हुई देखने को मिली है। और सबसे बड़ा Adani power के बढ़ने का रीज़न यही है कि कंपनी का जो अमलगमेशन स्कीम थी, जो देखिए कंपनी मर्ज होती हुई देखने को मिलने वाली है, जो Adani power की सब्सिडरीज है जो Adani power के अंदर मर्ज होती हुई देखने को मिलेगी, वो एक सबसे बड़ा रीज़न है मर्जर का, जिसके कारण दोस्तों अगर आप देखेंगे तो स्टॉक बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। तो I think ये चीज़ है जिसके ऊपर फोकस करना है। मेरी सलाह क्या होगी, होल्ड करिए, पेशेंस रखिए, स्टॉक के अंदर और भी तेज़ी बन सकती है and definitely within April two fifty rupees के लेवल भी विजिबल होते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप्स आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.